सुप्रभात मित्रों, आप सबको दशहरा की ढेर सारी शुभकामनाएं। ये दशहरा आपके लिए हर्षोल्लास, आनंद, उत्सव, सुख, शांति और समृद्धि लाए, ऐसी ही मेरी माँ नवदुर्गा से, प्रभु श्री राम से, ईश्वर से प्रार्थना है। मित्रों, दशहरा क्या है और क्यों मनाया जाता है ये सब अच्छे से जानते हो। अंधकार पे उजाले का विजय, असुरी शक्तियों पे ईश्वरीय शक्तियों का विजय, और ये एक विजय का पर्व, विजयोत्सव है। और उसी तरह से हम SSK Bharat ग्रुप में अब एक विजयोत्सव मनाने जा रहे हैं और ये उत्सव 16 तारीख को वाराणसी के SSK Bharat Kashi Vishwanath mini industry and business park में होने जा रहा है। मित्रों, हमने एक नया विचार बनाया, SSK Bharat startup, और startup के द्वारा उद्योग और उद्योग के द्वारा बिजनेस नेटवर्क बनाते हुए हर तहसील, हर परिसर, हर जिले का विकास, उस जिले में जो आवश्यक बिजनेस मॉडल है या जो प्रोडक्ट्स है उसको आगे ले जाना, वहां की चीजों को बढ़ाना, और एक अनोखा मॉडल हमने बनाया। उस मॉडल का पहला, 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 सबसे पहला सैंपल, या जिसे मैं कहता हूं कि एक सक्सेसफुल मॉडल, वो वाराणसी में बन रहा है। बाबा kashivishwanath और मां गंगा के आशीर्वाद से यहाँ पे ये काम की शुरुआत हुई, क्योंकि हमारे ग्रुप के chairperson advocate Shyam Shankar Upadhyay sir, जो कि यूरेशिया के ट्रेड कमिश्नर भी है, उनका जन्म तो मुंबई का ही है, मगर उनकी मातृभूमि ये वाराणसी की धरती है। और उन्हीं की प्रेरणा से साथ ही अभी की उत्तर प्रदेश की सरकार की सकारात्मक नीतियों की वजह से, क्योंकि अगर मुझे ये काम 3 महीने 4 महीने में करना होता तो कहीं और मैं जाता तो शायद परमिशन की प्रक्रिया में मुझे 6 8 10 महीने लग जाते। तो मुझे इसको तुरंत करना था और इमीडिएट करना था, क्योंकि उसके जो बेनिफिट्स है वो पूरे SSK Bharat परिवार के लोगों को मिलेंगे, चाहे वो राजस्थान के लोग हो, गुजरात के लोग हो, महाराष्ट्र के लोग हो, कर्नाटक के लोग हो, मध्य प्रदेश के लोग हो, झारखंड के लोग हो, कहीं के भी लोग हो। और उसके लिए ये जरूरी था कि एक प्रोजेक्ट हम बहुत तेजी से शुरू करें। तो मेरे लिए यहाँ पे एक बहुत ही पॉजिटिव सिचुएशन थी। यहाँ पे हमारी एक बहुत बड़ी वेल सेट ऑफिस है, आप जानते हो। यहाँ पे हमारे पास ज़मीन अवेलेबल थी। यहाँ पे सरकार की नीतियाँ 1000 दिन तक कोई परमिशन नहीं चाहिए, सब्सिडी की पॉलिसी आए, हालांकि हम सब्सिडी की बैसाखी के आधार पे कोई काम नहीं कर रहे हैं।
हम चाहते हैं कि सब्सिडी अच्छे कामों में यूज़ हो। मैं खुद पर्सनल लेवल पे सब्सिडी का विरोधक हूँ, मगर सब्सिडी सरकार उन उद्योगों को देती है जिसको बढ़ावा देने की ज़रूरत होती है और जिससे लोगों को रोजगार मिलता है और उसमें उतना प्रॉफिट कम होता है। मगर हमने जो मॉडल बनाया वो इतना प्रॉफिटेबल है कि इसमें सब्सिडी मिलती है तो बहुत वेलकम है, बट वो हमारा कोर नहीं है। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रख के ये ज़रूरी था कि ये प्रोजेक्ट तेज़ी से लगे, और वो तेज़ी से लगने के लिए आवश्यक था कि ऐसी जगह हो जहाँ पे सकारात्मक वातावरण हो, हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर रेडी हो। तो ये सारा हमारे पास एक महाराष्ट्र में था और एक उत्तर प्रदेश में था। मगर महाराष्ट्र में क्या था कि समय लग जाता परमिशंस को, और परमिशंस के बगैर हम हथौड़ा भी नहीं मार सकते थे वहाँ पे, नहीं तो फिर इलीगल कंस्ट्रक्शन है, आपको पेनल्टी लग जाएगी, आपको बाकी की चीज़ों की। तो एक प्रक्रिया से जाना है और वो ज़रूरी भी है। मगर ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हमने पहले उत्तर प्रदेश सुना, बट अब आने वाले समय में ये महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हर जगह पे हम करने जा रहे हैं। ये प्रोजेक्ट अब एक अलग रूपरेखा पे आ गया है। हमने एक टारगेट लिया था सिर्फ तीन महीने का। तीन महीने में हमें इस प्रोजेक्ट को रेडी करना था। वो भी बारिश की सीजन थी, अनफेवरेबल एनवायरनमेंट था, ज़मीन हमने जो हमारी थी वो खेती की ज़मीन थी, उसमें अगर ट्रक जाते तो ट्रक अटक जाते, ट्रैक्टर जाते ट्रैक्टर अटक जाते, अरे जेसीबी तक नहीं घूमते थे उसमें। इतनी कठिन परिस्थिति। ये तीन महीने में लगभग पंद्रह से बीस दिन हमको बारिश के कारण काम बंद रखना पड़ा। और एक आपको आनंद की बात बताता हूँ यहाँ पे कि यहाँ पे एक ऐसा है कि अगर सुबह बारिश गिर रही है ना तो वर्कर सो जाता है, बोलता है आज नहीं जाना है काम पे, वो आता ही नहीं, क्योंकि उनको वो प्रायोरिटी नहीं लगता। वो अपना एक अच्छा खुशहाल जीवन जीना चाहते हैं, दिन में आते हैं, काम करते हैं, अपने खाते पीते आनंद करते हैं, उनको कोई मतलब नहीं आप दिन रात साइट चला रहे हो कि क्या कर रहे हो। वो सोच एक्चुअली उनकी नहीं है और होनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि आदमी को अच्छा ज़िंदगी जीना चाहिए। मगर हमारा प्रायोरिटी अलग था, हमको लड़ना था, हमने लड़ाई लड़ी। मेरे साथ मेरी पूरी टीम, SSK Bharat की प्रोजेक्ट टीम, यहाँ पे वाराणसी के हमारे डायरेक्टर kashivishwanath के राजीव सिंह जी, उनके साथ संदीप मिश्रा, उनके साथ हमारे भीष्म कुमार, हमारे देवांग, हमारे मनीष भाई, रामू, मैं कितने नाम लूँ, मतलब प्रियंका, हर लोगों ने एक टीम बना के मेहनत की। हमारे सिविल के जो कॉन्ट्रैक्टर है रमाशंकर जी, हमारे और भी लोग हैं, टीम है, मतलब एक टीम बना के हमने कस के काम किया और पूरी कोशिश की कि हम इसको समय पे रेडी करें।
अभी भी मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे जो करना था उसके लिए मुझे पंद्रह दिन कम पड़े, मगर ईश्वर की कृपा से, बाबा kashivishwanath की कृपा से हम ऐसी परिस्थिति में हैं कि वो पूरा प्रोजेक्ट एक रूपरेखा के साथ रेडी हो गया है। जो कुछ कम है वो पंद्रह बीस दिन में हो जाएगा। और अब जो लोग आएंगे उनको वहाँ पे पूरा पता चलेगा कि कहाँ पे क्या बन रहा है, कैसे बन रहा है, हमारा कोल का शेड, हमारा मशीन का फाउंडेशन, हमारे जो मशीन आने शुरू हो गए ऑलरेडी। आप सब जानते हो कि फेबॉन इंजीनियरिंग का cattlefeed मशीन ऑलरेडी आ चुका है। उसके अलावा राधे इंजीनियरिंग का ब्रिकेट मशीन निकल चुका है। उसके अलावा जो हमने नेपियर का मशीन, इसको मैं मशीन तो कह ही नहीं सकता, इट इज़ एंटायर सिस्टम, ये एक पूरी व्यवस्था है अपने आप में, जिसमें गन्ने की तरह जब नेपियर ग्रास आएगा तब फीडिंग होगा, फीडिंग होके क्रशिंग होके टुकड़ा होके उसका जूस निकल के डायरेक्ट दस बारह परसेंट मॉइस्चर पे हम उसको लाए। ऐसा वर्ल्ड का पहला मशीन हम बना रहे हैं, वर्ल्ड का पहला। ये मशीन जब डिज़ाइन हुआ था बाईस मीटर का था, जब जगह पे आया तो बत्तीस मीटर का हो गया, और प्लस चार मीटर का उसका फीडर टेबल, मतलब छत्तीस मीटर का हो गया। बट मैं कहता हूँ ना कि मैं plan A B C D E में चलता हूँ, तो मैंने पहले ही उस शेड को उतना एक्स्ट्रा बना के रखा था जिससे मुझे कोई दिक्कत आई नहीं, नहीं तो पूरा का पूरा प्रोग्राम फेल हो जाता। तो पिछले कंस्ट्रक्शन के अनुभव मुझे हर जगह काम आ रहे हैं, मेरे कॉन्टैक्ट्स, मेरा नॉलेज, मेरे साथ जो लोग लगे हैं उनका नॉलेज, और ये सब मिला के हम एक अच्छे से काम कर रहे हैं। ये मशीन भी तेरह तारीख को मुझे लगता है वहाँ से डिस्पैच हो जाएगी, चौदह या पंद्रह, पंद्रह चौदह को तो नहीं आ सकती है, पंद्रह रात ले, लेट नाइट या सोलह मॉर्निंग तक ये मशीन पहुंचेगी। उसके कुछ पार्ट हम आपको दिखा पाएंगे। इसके अलावा सत्यजीत की पैलेट मशीन हमने रिक्वेस्ट की है, उन्होंने कहा कार्तिक भाई थोड़ा डिफिकल्ट दिख रहा है, एक पाँच छः दिन लगेंगे हमको, बट फिर भी हमने उनको रिक्वेस्ट की है कि ये हमारे लिए परीक्षा की घड़ी है, इस परीक्षा की घड़ी में आप भी हमारा साथ दो। उन्होंने बोला ठीक है कार्तिक भाई, मेरे से जो हो सकता है मैं करता हूँ। तो वो मशीन आएगी। ये सारी मशीनें आने के बाद हम सोलह तारीख को वास्तु पूजन कर रहे हैं। जैसे हम घर में प्रवेश करते हैं, गृह प्रवेश करते हैं, तो उसके पहले जब हम कोई प्रॉपर्टी लेते हैं, कुछ भी काम चालू करने के पहले वहाँ पे कलश की स्थापना करते हैं। हमारे भारतीय संस्कृति में कलश का एक बहुत अलग महत्व है। एक तांबे का लोटा, उसमें जल, उसमें कुछ कॉइन, कुछ और तत्व, पत्ते और उसके ऊपर एक श्रीफल, और उसको एक कुमारिका के द्वारा हम कलश रखवाते हैं और उसके बाद जाके हम उस घर में काम शुरू करते हैं और फिर जाके जो है वो आपका गृह प्रवेश होता है। तो ये एक वास्तु पूजन, एक वास्तु बना है, इसका वास्तु पूजन करके हम इंस्टॉलेशन ऑफ मशीन स्टार्ट करेंगे। तो जो लोग मशीन का प्रोसेस देखना चाहते हैं, मशीन देखना चाहते हैं, पूरा सिस्टम देखना चाहते हैं, उन लोगों को मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि वो पंद्रह बीस नवंबर के बाद प्रायर अपॉइंटमेंट के साथ आए। मगर जो हमारे परिवार के लोग हैं, हम यहाँ पे पूजा करेंगे, आनंद करेंगे, उत्सव करेंगे, वो लोगों का स्वागत है। तो इस तरह से ये कार्यक्रम होने जा रहा है। आप सबका स्वागत है। मैंने कहा था कि परिवार को आमंत्रण की आवश्यकता नहीं होती, जो अपने हैं वो सबका स्वागत है। जिनको लगता है कि SSK Bharat हमारा अपना परिवार है, ना उनको पूछने की ज़रूरत है, ना उनको परमिशन की ज़रूरत है, उनका स्वागत है। पत्रिका एक फॉर्मेलिटी के लिए हमने कुछ लोगों को दी है, मगर ये सिर्फ फॉर्मेलिटी है। अपने लोगों को कोई पत्रिका देने की ज़रूरत नहीं। मेरा ऑडियो मैसेज आप जैसे बाकी चीज़ों में सुनते हो उसी तरह से ये भी है। तो ये हुई पहली बात। दूसरी बात, हमें अभी भी पता नहीं है कि कितने लोग आ रहे हैं एक्चुअली, और ये एक बहुत बड़ा आ, कारण है कि मुझे जानना जरूरी है कि मुझे वहाँ पे कितने लोगों की व्यवस्था करनी है। तो मैं आप सबसे विनती करता हूँ कि जो भी व्यक्ति जिन्होंने मुझे बताया भी हो कि सर मैं आ रहा हूँ, मेरे साथ ये आ रहे हैं, वो सबको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि SSK Bharat project Neha ma'am को एक मैसेज डालें, आपका नाम, आप कितने लोग आ रहे हो, कितनी तारीख को आ रहे हो, कितनी तारीख को जाओगे, ठीक है। तो ये एक डेटा हमारे पास होना बहुत ज़रूरी है। इसके बगैर हम भी, मुझे यही पता नहीं कि मुझे प्रोजेक्ट साइट पे कितने जन के भोजन की व्यवस्था करनी है, तो मैं क्या करूंगा, कितने जन को पानी देना है, चाय देना है, ये तो पता होना चाहिए ना, कितने लोगों के बैठने की व्यवस्था करनी है, क्योंकि हमारा परिवार इतना बड़ा है कि it is very difficult to जज कि कौन आ रहा है। मगर मैं हर व्यक्ति को ये कहूँगा कि यहाँ पे वही आए जो पूजा में, वास्तु पूजन में शामिल होना चाहते हैं, जो प्रोजेक्ट का ऑपरेशंस देखना चाहते हैं वो थोड़ा वेट करे, मैं उनको बुलाऊंगा अलग से, वो प्रोजेक्ट विजिट होगी, वो एक अलग चीज होगी। तो आप सबसे निवेदन है कि मेरे इस ऑडियो मैसेज के बाद तुरंत आपने मुझे बताया हो तो भी SSK Bharat project Neha ma'am को आप मैसेज कीजिए, मेरा नाम ये है, मेरे साथ दो लोग हैं, एक लोग है, मैं ये तारीख को पहुंचूंगा और मैं ये तारीख को निकल जाऊंगा, जिससे हमको एक प्लानिंग का पता चले कि कौन कितना कहाँ पे आ रहा है। तो ये आप सबसे विनती है, क्योंकि नहीं तो मुझे पता नहीं चलेगा मुझे क्या व्यवस्था करनी है। दूसरी महत्वपूर्ण बात, ये प्रोजेक्ट अपने आप में एक प्रोजेक्ट नहीं है, ये पूरी इकोसिस्टम है। इसको डेवलप करके 15 जनवरी के बाद मैं चाहता हूं कि मैं प्रधानमंत्री मोदी जी, योगी जी का, गडकरी जी का समय मांगूं और उनको लाके यहाँ पे दिखाऊं और उसमें से किसी न किसी व्यक्ति के हाथों जो आ सके उनके हाथों इसका एक्चुअल ओपनिंग कराओ। इस प्रोजेक्ट का ओपनिंग बाकी है, इसलिए हमने इसको वास्तु पूजन कहा है। अभी इसको बहुत फाइन ट्यून करना है, बहुत छोटी छोटी चीजें करनी है, बहुत कुछ करना है। तो आप सबको यही कहना चाहता हूं कि आप सब अपने इस SSK Bharat परिवार के, ये SSK Bharat मेरी या उपाध्याय सर की कंपनी नहीं है मित्रों, ये हम सबकी कंपनी है, पूरे देश की कंपनी है, पूरे के पूरे हमसे जुड़े हुए हर एक व्यक्ति की कंपनी है। हम सब कंधे से कंधा मिला के लोगों को आगे ले जाने के लिए काम कर रहे हैं। ये प्रोजेक्ट होने के बाद 2025 में, 25-26 में कम से कम 21 से इक्यावन प्रोजेक्ट, टेक्निकली इक्यावन ही मेरा टारगेट है, बट कम कहना और ज़्यादा करना हमेशा अच्छा रहता है। ये प्रोजेक्ट का काम शुरू करके हम इनको भी इसी तरह से रेडी करेंगे, जो प्रोजेक्ट इससे भी ज़्यादा एडवांस होंगे, क्योंकि ये हमारा पहला प्रोजेक्ट था तो हमने भी इसमें चीज़ें सीखी और कुछ चीज़ें ऐड की है, तो आने वाले प्रोजेक्ट इससे भी बेहतर प्रोजेक्ट होंगे। ऐसे प्रोजेक्ट हम करने जा रहे हैं और 27, 28, 29 और 30 ऐसे मिला के हम टोटल भारत में 500 Startup कंपनियां, जिनको हम 10,000 करोड़ के लायन कॉर्प ऑर्गेनाइजेशन बनाएंगे। ये लायन कॉर्प ऑर्गेनाइजेशन भी SSK Bharat का यानी हमारा दिया हुआ कॉन्सेप्ट है। विश्व में कॉन्सेप्ट चलता है यूनिकॉर्न कंपनी, साढ़े सात हजार करोड़ के वैल्यूएशन, टेन बिलियन डॉलर की कंपनी, मतलब यूनिकॉर्न कंपनी। हम शेरों का देश है, हम शेर की बात करते हैं, हम लायन कॉर्प ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं। दस हजार भारतीय रुपयों के वैल्यूएशन की कंपनी भारत में कहलाएगी लायन कॉर्प ऑर्गेनाइजेशन, और ऐसी कंपनी हम बताने जा रहे हैं मित्रों। तो ये 500 कंपनियां देश में बनानी है। कंपनी मल्टीपल लोकेशन, मल्टीपल तहसील, मल्टीपल कंट्रीज में बिजनेस करेगी। ये अपने आप में एक व्यवस्था होगी, अपने आप में एक सिस्टम होगी, और उसके ऊपर मैं दिन रात तन तोड़ मेहनत कर रहा हूं। मैं वाराणसी में कंटिन्यूस हूं, रातों को लोग सोए नहीं है, दिन को सोए नहीं है। हालांकि मुझे तो थोड़ा बहुत आराम मिला भी है, मगर मेरे इंजीनियर्स, मेरी प्रोजेक्ट टीम, मेरे बाकी के लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं कि मुझे दिल से उन सबको धन्यवाद कहने की इच्छा होती है। ये कोई एक व्यक्ति का काम नहीं है। एक प्रोजेक्ट बनाते बनाते हम सब बैंड बजे रहे, हमारे बैंड। बातें करना कि भाई इतने उतने प्रोजेक्ट हम कर दे, ऐसा नहीं होता। एक एक स्टेप होगा। पहले एक पूर्ण रूप से विकसित होगा, फिर बीस इक्कीस चालू होंगे, वो विकसित होंगे, पचास होंगे, सौ होंगे, इस तरह से जर्नी आगे जाएगी। मित्रों, ये कोई ऐसा आसान काम नहीं है कि कोई भी करके चला जाए। ये बहुत चैलेंजिंग काम है। इसके लिए टीम रेडी करनी पड़ती है, सिस्टम रेडी करनी पड़ती है, बहुत चीजें करनी पड़ती है। तो मित्रों, बहुत खुशी हो रही है मुझे कहते हुए कि हम करके दिखाएंगे नहीं, हम करके दिखा रहे हैं, और आप सबको वो देखने मिलेगा। इसी के साथ साथ SSK Bharat की जो इक्विटी हम दे रहे थे लोगों को, अब उसमें भी बदलाव आ रहे हैं। सोलह तारीख से इक्विटी जो मैं पच्चीस से दे रहा था वो तीस रुपए से दूंगा। किसी भी प्रकार का सेफ्टी सिक्योरिटी एग्रीमेंट यानी बायबैक एग्रीमेंट अब मुझे देने की जरूरत नहीं है, मैं दूंगा नहीं। और ये अपॉर्चुनिटी इस तरह से लोगों को बेनिफिट देगी जिसकी कोई कल्पना नहीं कर सकता। मैं जो कहता हूं वो जो मैं सोचता हूं कि इतना होगा उसका दस परसेंट कहता हूं, सौ परसेंट सोचता हूं, दस परसेंट कहता हूं, सौ परसेंट का प्लान करता हूं, दस परसेंट कहता हूं। तो जो मैंने कहा है वो दस परसेंट भी नहीं है।
और ये इतना बड़ा काम होगा कि आप सोच नहीं सकते, इतना बेनिफिट होगा। मुझे खुशी है, चार दिन पहले मुझे कॉल आया और एक सिंगल व्यक्ति ने SSK Bharat की एक लाख शेयर की इक्विटी ली, एक सिंगल व्यक्ति ने। इस तरह से लोग अभी सामने से आ रहे हैं क्योंकि लोगों को पता चल गया कि ये बोलते नहीं है, करके दिखाते हैं, और करते ही नहीं, ठोक के करके दिखाते हैं। हमारी वो स्पेशलिटी है, बातें करना ये मेरा काम नहीं है, मैं तो रिजल्ट वाला आदमी हूँ, रिजल्ट में बिलीव करता हूँ, कर्म में बिलीव करता हूँ। फल ईश्वर देगा, प्रभु देगा, मगर मैं काम करने में पीछे नहीं हटता, ना मेरी टीम हटती है, ना हम लोग हटते हैं। मित्रों, इसमें बहुत संघर्ष आए, हमारे पास भी सफिशिएंट फंड नहीं था, हमारे भी, भी ऐसा कोई नहीं था कि हम करोड़ों रुपए लेके बैठे थे। हमको बहुत सारी चैलेंजों का सामना करते हुए करना पड़ा, जिसका कुछ तकलीफ हमारे से जुड़े हुए हमारे लोगों ने भोगी, हमारे SSK Bharat के फैमिली के हमारे स्टाफ को कुछ स्ट्रेस झेलना पड़ा, क्योंकि मैंने पूरा पैसा प्रोजेक्ट की तरफ डाइवर्ट कर दिया था, मैंने सारी चीजें होल्ड कर दी थी, यहां तक कि मेरे स्टाफ की एम्प्लॉय की सैलरी भी होल्ड कर दी थी। हालांकि उन लोगों ने समझा और उन लोगों ने कंधे से कंधा मिला के मेरा साथ दिया, मैं उन सबको भी धन्यवाद कहना चाहता हूं। बट अभी वो समय खत्म हो गया, अब हमें जो करना था कर दिया, अब पंद्रह बीस दिन में मैं सारी चीजें स्मूथ कर सकता हूं। तो मित्रों, ये जबरदस्त अपॉर्चुनिटी है SSK Bharat इक्विटी की। मैं किसी को, हालांकि मैंने और एक चीज की, देखो दुनिया में तीन प्रकार के लोग होते हैं। एक वो जो आपको पता है कि नकारात्मक है, मैं थोड़ी चाय पी लेता हूं, एक मिनट, धन्यवाद। तो दुनिया में एक वो लोग होते हैं जो नकारात्मक होते हैं, आपको पता है कि ये कुछ करने वाला नहीं, इससे दूर रहने में फायदा है। एक वो लोग होते हैं जो सकारात्मक होते हैं और आपके साथ हर परिस्थिति में खड़े होते हैं। मेरे जीवन में कुछ लोग ऐसे हैं जो हमेशा मेरे साथ खड़े रहे। मेरी माताजी, मेरे बड़े भाई, मेरे परिवार के अलावा मेरे बड़े भाई के तुल्य ऐसे सुरेश पांडे जी, मेरे एक बिजनेस पार्टनर सुकुमार हेगड़े जो कि होटल इंडस्ट्री के ओनर है, Upadhyay sir out of the way जाके, जो शायद आपको बताऊं कि मजे की बात कि SSK Bharat ग्रुप से उपाध्याय सर ने आज तक एक रुपया लिया नहीं है और करोड़ों रुपए दिए हैं। ऐसा पार्टनर भाई जैसा। और मेरे और दो तीन महत्वपूर्ण लोग जिसमें रमेश पाटिल सर है, इन लोगों ने मेरा कंधे से कंधा मिला के साथ दिया और तब जाके हम ये कर पा रहे हैं। कोई व्यक्ति अगर ये सोच ले कि मैं सब कर दूंगा, मैं मेरे से हो रहा है, मैं दुनिया चला रहा हूं, तो ये सबसे बड़ी गल, गलतफहमी होती है। पहले तो ईश्वर का आशीर्वाद और इच्छा लगती है सबसे पहले, जब तक वो ना हो तब तक आपके पास सही लोग भी नहीं आते। और उसके बाद कुछ हजारों की फौज की जरूरत नहीं है, पांच दस लोग सही काफी होते हैं। तो ये होती है दूसरी कैटेगरी, जो अपने लोगों की कैटेगरी होती है, जो आपके साथ चलते हैं, आपके विश्वास पे चलते हैं। और तीसरी कैटेगरी होती है जो या तो आपके साथ होते हैं मगर कुछ होते हैं कुछ नहीं होते हैं, ये आपको पता ही नहीं होता कि ये कहाँ है। तो मैंने हर एक व्यक्ति को, मेरे जान पहचान वाले को फोन कर कर के, मैसेज कर कर के कहा मेरी इक्विटी लो, मेरी इक्विटी लो, मेरी इक्विटी लो, मेरी इक्विटी लो, मेरी इक्विटी लो। कितने किलो? साढ़े बारह हजार किलो। अरे भाई ऐसा कौन गरीब है जो साढ़े बारह हजार की इक्विटी नहीं ले सकता? कोई नहीं है ना। मगर यहां पता चलता है कि कौन अपना है और कौन सपना है। ठीक है, जो अपना है उसको लेके चलेंगे और कहां से कहां ले जाएंगे आने वाला समय बताएगा। मेरा जिसने साढ़े बारह हजार का शेयर लिया है ना आज, आज इस दिन में, क्योंकि आज हमारे पास प्रोजेक्ट नहीं था, आज लोगों ने विश्वास के दम पे लिया है, वो मेरे लिए ईश्वर तुल्य है, भगवान है वो मेरे लिए। भविष्य में तो अरबों खरबोपति लाइन लगा के आएंगे। तो आज जिन लोगों ने साथ दिया है, जो अभी दे रहे हैं, जो आने वाले दस पंद्रह दिन या ओपनिंग के पहले चार पांच दिन देंगे, ये मेरे अपने हैं, बाकी सब सपने हैं। मगर मैं भी जानता हूं, इसलिए मैंने जानबूझ के फोन कर करके, मैसेज कर करके लोगों को बोला पैसे डालो। कुछ लोग जेन्युइनली ऐसे कंडीशन में जो साढ़े बारह हजार भी नहीं शायद डाल सकते, वो मुझे पता है, और उनके लिए मैंने अपना प्लान करके रखा है, सोच के रखा है क्या करना है मुझे। तो मित्रों, अब सोलह तारीख से जो startup का हम booking कर रहे हैं उसकी प्रक्रिया भी बदल जाएगी। मैं एक पूरा फॉर्म बना रहा हूं, it will be like a question paper, जिसमें कुछ सवाल लिखे जाएंगे, उस सवाल के जवाब उनको लिखने हैं, या तो किसी के पास उनको लिखना किसी कारण प्रॉपर इंग्लिश ना आता हो या हिंदी ना आता हो, हमको इंग्लिश हिंदी दोनों लैंग्वेज चलेगी, टेक्निकली मुझे मराठी और गुजराती भी जमती है तो वो दोनों भी चलेगी, बट अदर लैंग्वेज मुझे नहीं आती, तो वो इंग्लिश में लिखे, हिंदी में लिखे, और वो जवाब लिख के वो भेजेंगे। मेरी एक एक्सपर्ट टीम उन जवाबों को एनालिसिस करेगी और उसके मार्क देगी, और वो मार्क देने के बाद सौ में से अगर सत्तर परसेंट मार्क उनको मिले तब उनको मैं तालुका दूंगा। मैं उनकी प्रोफाइल देखूंगा कि इस व्यक्ति में कितना दम है। अभी तो विश्वास पे आ रहे थे तो हमने बिंदास आने दिया, क्योंकि विश्वास का एक अलग कीमत है, विश्वास की एक अलग वैल्यू है। मगर अब देखने के बाद जो आएंगे उनके लिए एग्जाम इज कंपलसरी. उनका प्रोफाइल लेंगे, प्रोफाइल अच्छा लगा तो उनको पेपर देंगे। ये एग्जाम नहीं है, हम उनकी सोच जानना चाहते हैं कि उनकी समाज के प्रति क्या सोच है, उनकी लोगों के प्रति क्या सोच है, उनकी कठिन परिस्थितियों को संघर्ष करने के प्रति क्या सोच है, क्योंकि बिजनेस में तो हजारों चैलेंज आ रही है, मुझे रोज चैलेंज आ रही है। कल मट्टी गिरनी थी वहां पे, दशहरा है, पुलिस ने बंद करवा दी। अब यहाँ पे कुछ दूसरा मैटर हुआ है पास में जौनपुर डिस्ट्रिक्ट में, तो गाड़ियां नहीं आएगी, मटेरियल नहीं आएगा। तो ये सारी परिस्थितियों को झेलने के लिए क्या वो व्यक्ति कैपेबल है क्या? मेरे साथ पाटिल सर है, यहाँ पे पाइगन सर है, निखिल डोकरे है, मेरे लोग ये सब टेंशन में होते हैं, अरे सर कैसे होगा? अरे मैं बोला कैसे क्या होगा, चिंता क्या करनी, हम कहाँ किसी को दिखाने के लिए कर रहे हैं, हम वो कर रहे हैं जो हमको करना है, जिसको अच्छा लगता है वेलकम, नहीं लगता है उनकी अपनी समस्या है, हमको कोई दिक्कत नहीं है।
वो अपनी जगह पे सही है और खुश रहे, उनकी भी तरक्की हो, वो भी आगे बढ़े, उनका भी विकास हो, प्रगति हो और वो दुनिया के सबसे बड़े और अच्छे लोग बने, देश का लोगों का भला करे। मगर मुझे कोई चिंता नहीं होती, क्योंकि मैं अगर किसी को दिखाने को कुछ कर रहा हूं तो मुझे चिंता होगी। मैं कर रहा हूं हमारे लिए, मैं कर रहा हूं भविष्य के लिए, तो मैं जो कर रहा हूं वो मैं कर रहा हूं और ठोक के कर रहा हूं और करके दिखा रहा हूं। तो मित्रों, मैंने आपको SSK Bharat के इस 16 तारीख के प्रोग्राम की रूपरेखा बताई। मैंने आपको यह भी बताया कि आप लोग जो आने वाले हो प्लीज तुरंत SSK Bharat project team को बताएं कितने लोग कहां से कैसे और कितने बजे आएंगे, कब आएंगे, कब जाएंगे, तो हमको पूरा पता चले। तीसरा, मैंने आपको SSK Bharat की इक्विटी के बारे में बताया। इक्विटी अब लाखों की क्वांटिटी में जाएगी, सौ की क्वांटिटी में नहीं जाएगी। वो मुझे चिंता नहीं है, मेरे पास पूरा हजारों लोगों का समाज पड़ा है, मतलब आप गिन नहीं सकते उतने लोग पड़े। वो मेरी चिंता का विषय ही नहीं था। मुझे एक पहले मॉडल रेडी करना था, तब मुझे उनके पास जाना था, और उसके बाद startup कैसे होंगे वो भी मैंने आपको बताया। मित्रों, अब ये प्रोजेक्ट 17 तारीख से सेकेंड फेज में जाएगा। ये पूर्ण completion, installation of machinery, demo running और इसके साथ साथ रेडी होगा। इसके बाद दिसंबर 1 से हम एसएससी, एचएससी और हमारे खुद के शॉपिस पे फोकस करेंगे और 15 जनवरी के बाद इसका एक ऑफिशियल ओपनिंग प्रतिष्ठित व्यक्ति को बुला के करेंगे। मगर इस प्रोग्राम में हमारे शुभचिंतक, जैसे मैं कहता हूं कि कुछ लोग हमारे परिवार के हैं जिनको मैं अलग मानता नहीं या वीआईपी नहीं मानता, वो मेरे लिए मेरे अपने लोग हैं। तो इस प्रोग्राम के लिए अयोध्या से मेरे शुभेच्छक, मेरे आ, मतलब गुरु समान बोलो, भाई समान बोलो, मित्र समान बोलो, ऐसे धर्मदास जी महाराज, महंत धर्मदास जी महाराज पधार रहे हैं। उन्हीं के साथ साथ प्रसिद्ध हनुमानगढ़ी मंदिर, अयोध्या में राम मंदिर के बाद सेकंड नंबर का अगर कोई मंदिर माना जाता है तो हनुमानगढ़ी मंदिर माना जाता है। उसके महंत श्री राजूदास जी महाराज, जो कि योगी जी से लेके हर राज्य के मुख्यमंत्री की ऑफिस में डायरेक्ट जा सकते हैं, तो राजूदास जी महाराज पधार रहे हैं। दोनों संतों का मैं मन से धन्यवाद, अभिनंदन, हृदय से वंदन करता हूं और उनका स्वागत करता हूं। उन्हीं के साथ साथ प्रधानमंत्री मोदी जी के मित्र ऐसे प्रफुल्ल पंड्या जी आ रहे हैं। वो तो हर बार हमारे साथ होते हैं, हर बार आशीष देते हैं। वो कभी बताते भी नहीं कि बताते भी नहीं कि मैं मोदी जी को जानता हूँ। वो एक अलग व्यक्तित्व है, अलग ईश्वर ने अलग लोगों को बनाया। कुछ कुछ लोग होते हैं कि जो खुद करते हैं और कुछ लोग होते हैं जो लोगों को घड़ते हैं, जिनके द्वारा, जैसे शिवाजी महाराज का निर्माण माता जीजाबाई ने किया। उनके पिताजी तो लड़ाई लड़ रहे थे, वो बाहर थे, शिवाजी महाराज के गुरु रामदास स्वामी थे, उन्होंने उनको मार्गदर्शन दिया। इसी तरह से कुछ लोग होते जो खुद करते हैं और कुछ लोग होते हैं उनको घड़ते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य को चाणक्य ने खड़ा किया। उसी तरह से गुरु तुल्य ऐसे प्रफुल्ल भाई पंड्या सर आ रहे हैं। रियाज सैयद जी जो कि 40 साल से आरएसएस से संघ से जुड़े हुए हैं, बहुत अच्छे व्यक्तित्व के ये व्यक्ति है, मेरे बहुत अच्छे मित्र हो चुके हैं अब। और श्री नितिन गडकरी जी के एग्रीकल्चर एडवाइजर और मित्र है वो, वो आ रहे हैं। अभी रिसेंटली उनका न्यूरोन लेबोरेटरी एक भारत सरकार और एक टाटा फंडामेंटल रिसर्च के द्वारा बन रहा है, जो जमीन के नीचे बनेगा। ये एक बहुत हाईटेक ये है, उसकी कमेटी में भी इनका सिलेक्शन हुआ है। ऐसे रियाज भाई आ रहे हैं। उनके साथ साथ national road highway authority safety कुछ कमेटी है, उसके चंद्रशेखर जी जो कि जिनको टेक्निकली एक जो दर्जा है वो कैबिनेट सेक्रेटरी लेवल का उनका एक वैल्यू होता है, तो वो भी पधार रहे हैं। वो एक बहुत बड़ा व्यक्तित्व है। उसके अलावा हम तो है ही यहाँ पे, और भी कुछ लोग अपेक्षित है, मगर ये वो लोग हैं जो हमारे लिए वीआईपी या गेस्ट नहीं है, ये वो लोग हैं जो हमारे परिवार के लोग हैं, अपने लोग हैं। फिर भी बहुत लोग अपने हैं जिनको जो शायद आ सकते हैं, बट अभी उनको मैंने मतलब कुछ ऐसा फोर्स नहीं किया है कि सर आप आइए, आपको अगर आप पॉसिबल है तो जरूर आइए। उसमें हमारे बहुत सारे लोग हैं, देखते हैं उसमें से कौन कौन आता है। तो मित्रों, ये कार्यक्रम एक आनंद है, एक पॉजिटिव एनर्जी की तरफ एक प्रयाण है, क्योंकि उस दिन शरद पूर्णिमा की रात होगी, रात को वो दिन है, तो उस दिन पे एक वहाँ पे पूजा होगी, एक सकारात्मक ऊर्जा होगी। हम सबके जीवन के संकट, संघर्ष और उसका जो फल है वो फल मिलना उस दिन से हमको शुरू होगा। तो मित्रों, मुझे जो कहना था मैंने आपको कह दिया, और जो मैं कहता हूं दिल से कहता हूं। मैं वो इंसान हूं जो जो कहता हूं, मेरा अगर मैं कुछ अच्छा अचीव किया तो भी मैं कहता हूं, अगर मेरी कुछ कमी रह गई तो मैं वो भी कहता हूं कि भाई मैं ये अभी मेरा प्लान था बट ये नहीं कर पाए, अगले दस दिन लेगा, पंद्रह दिन लेगा, बीस दिन लेगा, बट हमारा शब्द कभी फेल नहीं जाता। हम जो कहते हैं वो करते हैं, प्लस माइनस परिस्थितियों पे होता है और वो सबके जीवन में हर जगह पे होता है। तो मित्रों, मैं पूर्ण SSK Bharat परिवार की तरफ से, श्याम शंकर उपाध्याय सर की तरफ से, राजीव सिंह जी की तरफ से, हमारी प्रोजेक्ट टीम की तरफ से, हमारे कंसल्टेंट, सीनियर कंसल्टेंट की तरफ से, बीडीएस की तरफ से, पूरे SSK Bharat परिवार की तरफ से, SSK Bharat परिवार के लोगों का इस वास्तु पूजन समारंभ में हार्दिक स्वागत करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलके करते, दिल से करते, करके दिखा रहे हैं। Let's do it. Wish you all good luck, wish you all grand grand success, all the best, take care, bye bye. Shubham भवतु सर्वदा। जय हिंद, जय भारत। मां खमलाऊ चामुंडा मात की जय हर हर महादेव। सब देवी देवताओं, ईश्वरीय शक्तियों की जय। हम सबको आशीर्वाद दे और विजयी बनाए। बहुत बहुत धन्यवाद।